दोस्तों आपका हमारे Anurag lab 3M YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर में MS word में सेट bookmark rule का यूज कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखते रहें। चलते हैं। हमारे पास में एक डेस्कटॉप पे फाइल है। इस फाइल को मैं जब खोलता हूं तो आप यहां पे देख पा रहे हैं कि जहां जहां पर स्टूडेंट यहां पे टाइप है, मैं चाहता हूं कि यहां पे मैं कोई नाम टाइप कर दूं। इस काम को करने के लिए मैं इस फाइल में सेट bookmark rule डालूंगा। तो इसके लिए स्टार्ट mail merge में जाएंगे और यहाँ से एक कोई एड्रेस बुक कनेक्ट कर लेंगे। एड्रेस बुक कनेक्ट करने के बाद में हमें रूल्स में जाना है और इसमें सेट बुकमार्क पे क्लिक करना है। दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो बुकमार्क का नेम रहेगा वो स्टूडेंट मैंने यहाँ पे डाला है, क्योंकि मैं यहाँ पे स्टूडेंट को चेंज करवाना चाहता हूँ। मैंने वैल्यू यहाँ पे राजीव डाली हुई है। अभी जब आप यहाँ पे Alt F9 करेंगे तो जो रूल मैंने बनाया है वो आपको दिख जाएगा। Alt F9 करने से रूल हाइड भी हो जाता है। अगर आप Alt F9 करेंगे तो रूल में एडिट कर पाएंगे। फिर से मैंने इसको Alt F9 किया है तो जहाँ जहाँ पे स्टूडेंट है मैं उसमें Ctrl F9 से जो मैंने रूल बनाया है वो इंसर्ट कर रहा हूँ। तो आपको गाइज यहाँ पे ध्यान देना है कि जहाँ जहाँ पे स्टूडेंट है हमें उसे पहले सेलेक्ट करना है और उसके बाद में Ctrl F9 press कर देना है कीबोर्ड से। तो क्या होगा कि जो सेट बुकमार्क का रूल मैंने बनाया है वो उस वर्ड पे इंसर्ट हो जाएगा इस टाइप से। ऐसा करने के बाद में आपको फाइल को सेव करना है और सेव करने के बाद में फाइल को ऊपर से क्लोज कर देना है। अब हम दोबारा से जब भी अपनी फाइल को खोलेंगे तो हमें केवल Alt F9 करके जो रूल है उसमें जो नेम डाला था मैंने राजीव, उसे हमें चेंज करना है। तो मैं सोहन चेंज किया हूँ और मेलिंग में जाके एडिट कराएंगे, ओके करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जहाँ जहाँ पे स्टूडेंट था वहाँ पे सोहन हो चुका है। इस फाइल को बंद करेंगे। दोस्तों मैं ये एक बार आपको दोबारा से एडिट करके फिर से दिखाता हूँ। तो मैं सोहन की जगह पे इस बार रजत कर रहा हूँ और रजत करने के बाद में जब मैं एडिट कराऊंगा, इसको एडिट किया है, आल पे रख के ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आप देख पा रहे हैं कि अभी भी ये सोहन शो कर रहा है, इसका मतलब कि रूल अप्लाई नहीं हुआ है। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम आपके सामने आती है तो आपको इसे बस दोबारा से एडिट कर देना है और एडिट करवाने के बाद में आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसका मतलब कि ये दूसरी बार में सही से काम करता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो के अंत में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस टाइप के टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए आप हमारे Anurag lab 3M YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका अपना दोस्त अनुराग पांडे, आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।